लोंधी जूलर्ज 25 साल का शुद्धा का फरोसा लोंधी जूलर्ज सीता बड़ी और गोकुलपेग बजारोड नाकपूर रूस और युक्रेन के युद्ध ने संपूर्ण विश्व को एक प्रकार से महायुद्ध में धकेल दिया है महायुद्ध की आहट ने संपूर्ण देश को चिंतित कर दिया है एक और जहा विश्व कोरोना महामारी की तरासदी से अभी संबल भी नहीं पाया था कि रूस और युक्रेन के युद्ध ने विश्व शांती को अशांती में बदल देने से संपूर्ण नमानव जाती शांती की प्राथना कर रहा है वर्धा सर्वसेवा संग एवं वर्धा जिला सरोदय मंडल के सभी गांधी जन ने शांती पदयात्रा कर विश्व शांती की अपिल की है हमारा मंत्र विश्व शांती युद्ध में जो लोग शहिद हुए उनकी आत्मा को शांती मिले ऐसी प्राथना की है यह शांती यात्राच चंदनपाल अध्यक्ष सर्वसेवा मंडल संग व मंत्री जिल्हा सर्वदय मंडल के मार्गदर्शन में गांधी पुतले से निकाल कर बापु कुटी सेवा ग्राम पहुची जह सामु ही प्राथना की गई कुनियादी बात है को आप लोगों के सामने रखी है मुझे मालूम नहीं हम गांधी की उस विकेंदित अर्थवेवस्था को कब समझेंगे और कब हमको बिलकुल भोष आजाएगा कि उसके बिना कोई दूसरा रास्ता नहीं है दो चीज बहुत जरूरी है युद्ध को रो यह मेरा रास्त यह मेरा रास्त यह जो अहंकार है यह राजनीतिक रूप से बहुत कुपरे करने वाला है विभाजन करने वाला है इसने रूस और युपरेन में आज युद्ध है है लेकिन मैं कहते हूं कि और सब रास्तों में भी तो कहां मेल और प्रेंग है वो लोगों क कभी भी रड़ सकते हैं एक जौला मुखी पर बैठे हैं और जौला मुखी कभी भी पूर्ट जालेगा तो दूसरी बात यही है कि हमारे जो हथियारों का जखीरा है जो अटोबिक है या दूसरे हैं किसी भी प्रकार के हथियार है लोगों को जो जोश हाता है युद्ध करने में अभी रूप नहीं पाते वो लोग कारण क्या है अपना अपना जखीरा सोचते हैं मेरे पास nuclear weapons है मेरे पास यह है मेरे पास तुम को तहस महस कर दूंदा अरे यह कौन सा अहंकार कहा से है उस अस्तर सस्तर की दोरह उसको जब का वो हमारी आजीविका कारण बना रहेगा, देखे हजानों लाखों करोडों लोग केवल हथियार बना करके जीवित रहे हैं, यही उनकी जॉब है, यही उनकी आजीविका है, उसको बंद करना चाहिए, वो कहे को होना चाहिए, तो इस यह होगा बनाओगे, तो फिर जरूर ब हुआ कि पाकिस्तान को भी बेच नेपाल को भी भी पिर का ओगे निगे नटाई मत करो लडाई मत यह नहीं हो सथっと है कर नई नटाट गहिए नयवर यह होगा ही नहीं इसलिए यह बात समय है यह टीसरी बात जो बुणियाधी पाद चंधंधा ने कही हुआ तो बहुत आवश्यक है अगर हमारी समाज भ्यवस्ता सबसे बड़ी अर्थ ब्यवस्ता है सोशन नहीं हो तो वह गई हो इसलिए युदह लोपना है तो केवल ऊपर तेड़ की तहिनिया काटने की बात नहीं है जड़ देखने की बात और वो जड़ यहीं है जानी बहुत कहें चुके आप तो गानी की जगह पर रहने वाले लोग हो आपको यह ज़्यादा समझना आता है मुझसे भी ज़्यादा मैं बहुत दूर उत्राइश्टू है वारधा से यहां सिवाग्रमास्तन प् उतार कर आए हैं जुद्य के नाम से हम लोगः आते समय यहां स्लोगान देते थे कि हमारा मंत्र जाई जगत हमारा लक्ष लगे विश्व शन्ति हें और यह कहता है कि जुद्धो नहीं शांती चाहिए, शांती का condition केवल जुद्ध थमने से नहीं होता है, absence of war is not peace, ये तो कभी काफी लंबा विशाय हैं कि जुद्ध बंध हो गया, हम समझ लेंगे कि शांती आ गया, दुनिया में ऐसा कभी नहीं होता है, लेकिन आज के स्थिति में जुद्ध हमारे सामने समझ्षा पैदा हो गया है, जिसके चलते हम ये पत्रजात्र के दावरान लोगों के पास एही मेसेज पहुचरना चाहते हैं, कि हम लोग को दुनिया में सिर्फ ये औरधा नहीं, सिर्फ भारत नहीं, दुनिया कैसे संती में रहे सके, बिनवाजी ने जय जगत की बात क्या था, तो हम लोग ऐसे करेंगे, तो साइद एक समय आएगा, जो दुनिया संती में रहे सकेंगे, इसके साथ जो एक्स्पलोइटेशन है, इक्सप्लोइटेशन, पॉलिटिकल एक्सप्लोइटेशन, और सोशल एक्सप्लोइटेशन, ये सब सभी जब तक मुख तो नहीं हों लेकिन आज हम जरूर कहेंगे कि जो सुनामी आये हैं सुनामी ऑवाइलेंस जो यूक्रेन पर हम दिखाई दे रहे हैं एस सुनामी को कैसे रुका जाए इसके लिए सारे पृत्थी के जो शांतिका मिमानुस जो पैसिफिस्ट हैं उनसे आवेदन करेंगे कि इसको इसके लिए हम लोग काम करें सब लोग एक जूट होकर इस जुद्ध के विरूद हम लोग आवाज उठाए हमारे देश के नेताओं को भी ओही कहेंगे कि ठीक है रूस के साथ हमारा संपर्क कुछ डिप्लोमेसी के तर्ज चलते अच्छा है लेकिन इसका मतलब यह नहीं जो हमारे जो जो हमते हैं मित्र को भी समझाना चाहिए कि जुद्ध नहीं होना चाहिए कि रोपने सभाही चले चेके तर्फाही चले शांकि के सिपाही चले चले रूस के तिश थी संभाल अढ़ाल अपने साथिले मशाल अजिता की लिए मशाल अपनी के माँके नहाल अगर आप खरीदना चाहते हो अपना प्लॉट, फ्लैट, रोहाउस या रिसॉट, तो आईए आराव एंपायर प्रावेट लिमिटेट, आईए सो सर्टिफाइड कमपनी में, जहां आपको मिलेगा, जीरो माइल से महज, 30 किलो मिटर के अंदर, प्लॉट, फ्लैट, रोहाउस और रिसॉट, वो भी आजसान किश्टो पर, वही आराव नगरी में आपको मिलेगी, गार्डर, स्विमिंग पूल, मेडिटेशन सेंटर, रेस्टोरेंट, चिल्डरन पार्क, योगा पार्क, सेल्फी पॉइंट और अन्य सुविधा, तो आई है आराव नगरी और पाई है आपके सपनों का घर, वो भी बैंक लोन के सुविधा के सार, NDP सैंक्षेंट, हमारा पता, प्लॉट नंबर 78, ओमसाई अपार्टमेंट, विद्या विहार, प्रतापनगर, रि 0712-2295365, or 7447443370, and 7745042520.